आपको भविश्य किस-किस को दिखता है, मेरे को भविश्य का सब चीज दिखता है, कौन-कौन है, वो हात उचा करे के मुझे भविश्य का हर चीज दिखता है माराज, वर्तमान का इठिकाना नहीं है माराज, किसका भविश्य दूर की बाद वर्तमान दिखता नहीं है, अब बहुत सरलता से आपको समुखें, विकसित प्राणी मनुश्य है, दिमाग से, चिंतन से विकसित मनुश्य है, के पसु पक्षी है आप बताओ, बोलो बराबर जवाब देना, मनुश्य विकसित है, चलो, आपने ये पक्षियों का सरनालई देखा होगा, ये सरनालई में अंटार्क्टिक से भी पक्षियां आके याँ सरन लेते हैं भारत में, इस प्रयोजन को लेके अगर देखें तो एक पक्षी को एक बच्चा हुआ ऐसे समझें वो हुआ आगस्ट मैं में इस मैंने में और सेप्टमबर अक्टोबर में ठंड लगने लगती है नवंबर पकड़ो याने इस पक्षी के बच्चे ने पहले कभी ठंड देखी नहीं है उसने कोई बर्फ बारी देखी नहीं है बर्फ का बरसाथ होगा अंटार्टिक में चारों तरफ बर्फ से डग जाएगा वहां कुछ नहीं मिलेगा हम मर जाएंगे अब यहां से समुद्र के आठ अजार किलोमेटर पार करना कितना अच्छे से सोचो के आठ अजार किलोमेटर पार करके इंडिया का मैप उसको किसने दिखाया अभी देखो आप बोलोगे के अनुभव से काम करते हैं हम अब इसको आगे सर्दी आएगी यह किसने बताया क्योंकि यह तो जन्माई अभी है कोई पिछला सर्दी का मोसम तो उसने देखा ही नहीं है वो बर्फ बारिस इसने देखी ही नहीं है आगे बर्फ आएगा इसको किसने समझाया नमबर बोन, यह सवाल है कि आगे बर्फ पड़ेगी तो मैं मर जाऊं ये रहाऊ तो आगे कई निकल ना है दूसरा इंडिया किस दिसा में है ये किस ने सिखाया इंडिया कितने दूर है ये किस ने सिखाया रस्ता पूरा अंडर्टिक का मैप देखो आप उस मैप से इंडिया का देखो रस्ता पूरा पानी ही है बीच में कोई स्थान नहीं है अगर थोड़ा भी उसको भूग प्यास लगे या सरीर की शक्ति कमजोर पड़ जाएं तो समुद्र में पड़के मरना पड़ेगा के नहीं उस पक्षी को कि तो इतनी दूर आने के लिए कितनी कलोरी एनर्जी चाहिए तो वो कैसे उसको संभाल के चलता है रस्ते में पानी है इसको किसने दिखाया है और बराबर भारत के शरनालई में आखके सीधा जैसे फ्लाइट उतरता है वैसे ये उतरता कैसे कभी सोचा आपने ये अतींद्रिय शक्ति के साथ विश्वक के सभी जीव जन्म लिये हैं लेकिन हजारों सालों से ये पक्षी पसु प्राकृतिक जीवन वोई जी रहे हैं आप विक्रुत हो गए इसलिए आपको अब भविश्य नहीं दिख रहा आप में भी वोई शक्ति है ये पक्षी में है जितनी शक्ति आप क्या पक्षी से भी गए बीते हो अब बताए ये पक्षी को मालूम पड़ गया कि आगे बरफ पड़ने वाला है मुझे यहां से निकलना पड़ेगा नंबर वन दूसरा किस दिसा में जाना नंबर टू कित उसमें पतली डाली मुँ में चोंच में ले करके चलती है और रस्ते में ठकान हो गया तो ये पतली डाली को पानी में समुद्र में डालके उसके उपर थोड़ी देर बैठ जाती है क्योंकि ये डाली तिरता है तो इस पर बैठती है वापस उड़ने का भाव आएं तो डाल को वापस मुझ में लगा के चलने लगती है फ्लाइटिंग वेवस्ता भी उसके पास है हां ऐसे सीधे किलोमेटरएक उडान में नहीं आती है वह भी थकान ले मिठाने के लिए कहीं बैठ पैठती है लेकिन रस्ते में पानी ही पानी है इसको लेके जाओं तो तिर के फिर वापस उठ जाओं ये विवस्ता को किसने सिखाया बताइए थोड़ा बताइए अब आप बताइए कि वो जो पक्षी है जो बोलना नहीं जानता चिंतन की उस्क में शमता नहीं है दुनिया की कोई प्रकार की विकसित यंत्रों की विवस्ता उसके पास नहीं है आपके पास दुनिया के सभी प्रकार के आज कपड़े दोने के मिशिन बरतन गिसने के मिशिन आपके सब काम करने के लिए रोबो भी आ गए आपको कुछ भी समझ नहीं है आपका जीवन दुख से भरा है तकलीकों से भरा है चिंता से भरा है और वो मुक्त हो करके वो पंची पंक उड़ा करके मस्ती से उड़के इंडी आता है और जब यहां गर्मी लगने लगेगी वो क्या है का अंटार्टिक के उस वेदर में रही हुई यह उस दापमान में जा इतनी गर्मी वो सेन नहीं कर सकती तो गर्मी आने के पहले वापस उड़के अपने देश भी पहुंच जाती है और वापस यहां आ जाती है समय पर और यह पक्षी रस्ते में मरी आज तक आप सुन नहीं सकते और हमारे हजारों एक्सिडंट ह होते हैं हजारों दुरुगटना हजार विपतियां हजार दुख हजार संकट है के नहीं बोलो आप बोलो तो आप प्रकृती से दूर हो गए हुआ आज तक किसी पक्षी ने अपना आहार बदला क्या आहार चरिया बदला क्या देखिए आप देखोगे तो मासाहरी साकारी प्राणियों का आहार पद्दती देखो तो यह आपको समझ पढ़ जाएं कि कौन साकारी है कौन मासा हारी आहार पद्दती से समझ पढ़ता है कैसे शेर लायन टाइगर ऐसे जीवों को देखोगे तो इनकी आंतडियां डेड़ फुट की होती है कितनी क्यों ऐसे मास खाने व दोपार सकती है इसलिए इतनी छोत्ति आंतड़ी है कि फटाक करके नीचे उतर के बार निकल जाता है मलक के रूप न हमारी आंतडियां कई 12 15 फूट लंभी मुडी हुई आंतडियां हैं जैसे गाई की है जैसे हाथी की है साकारी प्राणी होगी साकारी प्राणी घास जादा रहेगा पेट में उतना ही प्रोटीन कलोरी विटमिन बनके शरीर में खून बनेगा इसलिए हमारी आंतरियां लंबी चोड़ी है उन प्राणियों के जो मासा हार खाते हैं उन प्राणियों के नक का जो वेवस्ता देखोगे तो उस मास को अच्छे से फाड़ के तुकड़ा करके दांच से निकाल के खा सकें ऐसे दांत भी लंबे होते हैं नक भी बड़े बड़े होते हैं आपके दांत लंबे-लंबे हैं ऐसे तीचन हैं शेर की तरह नक बड़े-बड़े हैं जो मास को काट सकते हैं तो आप साकारी प्राणी हो उस साकारी प्राणी में भी किस समय में क्या खाना चाहिए ये विवेग युक्त जिसमें प्रग्या आजाती है, उसको भविश्य दिखना सुरू हो जाता है, किसको भविश्य दिखता है? प्राकृतिक जीवन जीने वाले को, क्योंकि आपको आगे क्या होगा ये समझने की बुद्धी के साथ ही इश्वर ने बेजा है वो बुद्धि आपके अंदर ही है आपको तो कल सुबह क्या होगा ये चिंता से तड़प आती है कि आती है कि नहीं विकृति है ही तड़े हैं कि अधा हम ये पूझाशाद में से किवला कि अदर बस्तर फैनते हैं क्या है करा प्रकृति यहीं है आप सीने लगे फैन Cake सीये हुए कपड़े तो सी यह हुए कपड़ों में पंचछतवों की वूर्जा प्रवेश प्रवेश कम करते हैं जहाँ जहाँ आपने कपड़े को सिला है वो जगह की जाउइंट ये एनरजी को अंदर लेने से नेगलेक्ट करती है इसके लिए पूजा वस्तर पेन के पूजा करशते हैं पूजा वस्तर याने उट बाई इभाद में नीन लेना हो टेरwa इक मिंट ऊट बार में आराम से मिन लेना को टो खड़े ओद धेखो यह वस्तर देखिए ये वस्त्र अखंड है सिला हुआ नहीं हम इसको पूजा वस्त्र केते हैं सोस्ते हैं पवित्र होना तभी पूजा में बक्ती होगी इसलिए ये वस्त्र पैंते हैं सा नहीं है इसमें कहीं स्टिचिंग नहीं होने से पूजा के समय में उत्पन होने वाली डिवाइन spiritual energy 100% सरीर में प्रवेश करेगी इसलिए ये वस्त्र है आजकल फेशन होगे अफटे हुए कपड़े को पैन कर भी बैट रहे हैं पैंट फटा है सर्ट फटा हो मेंगा भी है वो क्या है तो ऐसे वस्त्रों में ऊर्जा नकारात्मत प्रवेश करती है फेशन के हिसाब से आप कुछ भी करो यह अलग बात है आपको फेशन अच्छा लगता है बढ़िया है लेकिन यह फेशन आपकी उर्जा सर्वोत्म होने के बात करो तो अलग बात जो खुदी अदूरा है वो अदूरी वस्त्रों के सयोग से और पाव हो जाता है जो अदूरा तंजावूर नाम सुना है अपने तमिलनाड में टैंजोर बोलते हैं इंग्लीश में जहां राज राज छोड़ने विश्व का सर्वोत्म ब्रहदीश्वर महादेव का मंदिर बनाया है उसके उपर का जो गुम्बज है पत्तर का एक पत्तर का है 20 तन का उसको 260 फुट उप Kensal छड़ाई बृष जमाने में बिना कोई एंत्र आज भी आशेरिया है कि उस मंदिर की रात में रात में हैं निचे नहीं गिर्दू यह कई गिर्ती नहीं दुनिया के सभी साइंटिस्टों ने आके खोपड़ी लगा ली के यह कैसे बनाया होगा आज तक कोई सोच नहीं पाया ना समझ नहीं पाया ये तैंजोर इधर सर्बोजी राजा मराटियों के राजाओं का राज्यकाल में अमावास में समुद्रश्नान करने जाते जी अमावास में समुद्रश्नान करके देवी के दर्शन करते देवी तिरकड़यूर यहीं जहां मारकंड़य रिशी ने यम से विजय पाया शंकर प्रकट होके 16 साल सदा रेने का वरदान दिये मंदिर दक्षिन भारत तमिलनाड में तिरकड़यूर है जहां भगबान ने प्रकट होके मारकंड़य रिशी को सदा 16 वर्ष में चिरंजी वी रेने का वरदान दिया तो आज भी जिनकी साधी होके 60 वर्ष हो गए सदा विशेक करने के लिए उस मंदिर में लाकों लोग जा के परम भक्त वह ऐसे बक्त मा की भक्ती में पागल हो गए हैं वो पागल पना में कभी भी मस्त रहते हैं उस मस्ती में वो मा के मंदिर के सामने खड़े होकर के मा का दर्शन कर रहे हैं तो राजा प्रवेश करें और सिपाई बोले राजा आ रहे हैं सरक सरक इन में हाती जै ने कि इसको धक्कामार के बाहर निकाल को इतने में इनके मूह से निकऽा एक कुछ णा कुम के दिन मा का दर्शन कर रहा हूं इन क्या था लिग्या दीन था proudly वास्या कर दिने, ओक है मैं पूनम में मा का दर्शन कर रहा हूं, यह सोचे का बड़ा बूर कहिए, ना तो जगा देता है ना बड़ों को इज़त देता है, उपर से उल्टा सुल्टा बोलता है, पूनम है तो आद चांद आएगी, आएगी रे आएगी जा, मा है तो सब आए राजा हैं भई अधिकार है, कुछ भी बोल सकते हैं, तो इस मा के भक्त को अगनी के लपेटों के बीच में, लोहे की सलाई में एक लोहे की तक्ती लगाई गई, उसके उपर खड़ा दिया गया, अब अगनी का जोर जोर से लपेट निकल रहा है, क्या निकल रहा है, तब उनको थोड़ा सा होश आया, वैसे तो मा की बट्विमें होश आना नहीं है, लेकिन उनको होश इसलीया आया, कि मैंने क्या बोला ने आज क्या दिन है, उनको फिर याद आया, मैं मा के मुक्त को देखके, चांद की तरह सुनी रोष्नि वर्व अर्शितलता, में आज पून मैं बोल दिया और इस राजा का अपमान कर दिया और इसने इधर अगनी में मुझे खड़ा दिया अभे धक्का मारेगा तो मैं इधर गिरूंगा और भस्म हो जाओंगा हां तो उन्होंने उस समय सो स्थूतियों की एक स्थोत्र बनाया उसमें सो स्थूति है तमिल में है जिस शब्द से खतम हुआ उसी सब्द से दूसरी स्थूति शुरू हो अंतव और आदी जिसको अंतादी कहते है अभिरामी अंतादी नाम से अंत में जो शब्द है वो ही आदी में शुरू हो याने पहले स्थूति में अंत में जो सब्द था दूसरे स्थूति में उसी सब जी वास्तूती सेवैंटी नाइन गुनासीवास्तूती आया तो भगवती आकास में प्रकट हो करके अपने कान का जो ताटंग केते हैं कान का जो कुंडल है इस कुंडल को खोलके आकास में फेंकि यह बहुत पुराणी बात नहीं है अभी 100-100-200 साल बुरानी बात बहुत पुरानी हजारों साल पुरानी ने क्योंके सर्भोजी राजा हैं अभी 500 साल पहले राजकी इस्तमिल नाण तो उस समय माने कुंडल उटा के आकाश में फेका तो फेका हुआ कुंडल चांद बन गया और अम्मावस में चांद उदित हुआ और राजा ने चरण में पढ़के उनसे मापी मांगी कि आप जैसे माप पुर्षों को मैंने अपमान किया इस समय जो प्रतम स्थुति आती है प्रतम स्थुति में वो बोलते हैं याने लाल सूर्य की समान उदित रहा सूर्य की समान लाल रंग वाली लाल सिंदूर की तर लाल वाली मानक की तर लाल वाली मानक रतन होता है न वो कैसे होता है मानक कैसे होता है कैसे होता है कोई मानक देखे हो यह कि कंकर वाला है हाँ हमारे पास मानक ना हो चले हमारे पास पैसा ना हो तो चले ज्यान लेने में कोई पैसा नहीं लगता हर्जा नहीं लगता आप वाटसप में गुगुल में अच्छी चीजों का ज्यान लेना सीखिए मानक का रंग तो पता नहीं ना मिता बच्चन पता है सबसे बड़ा दुख तो यही है कि हमको जो चाहिए वो पता नहीं है आप सम्रुद्ध बनना चाहते हो तो जिन जिन चीदों में सम्रुद्धी है उसका ज्यान पहले लो फिर चीज भी आएगी जीवन में अमेरिका का डॉलर आज क्या बाव चल रहा है पहले देखो आप सोचोगे के मेरे इंडिया के ही पैसे क्या पता नहीं मैं अमेरिका का सुनके क्या करूँगा मैं लंडन का सुनके क्या करूँगा जब उस तरंग से जुडोगे उस बूर्जा से जुडोगे तो वो चीज को ख तो दक्षिन में ही जाना पड़ेगा राजस्तान के रस्ते में जाकर कन्या को मरी नहीं आएगा मनो रंजन समय नश्ट कर के तो ये महराज बड़े ज्यानी ये कहते हैं के सूर्योदई के समय लाल रंग बाली मांग सिंदूर की तरह लाल रंग बाली मांग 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 की तरह लाल रंग ब बाद में इसकी जिनों ने अनुवाद किया इसका अर्थ समझाया उन पंडितों ने बाद में इन स्तुतियों के बारे में लिखा तब लिखा कि भगवती को लाल रंग में ध्यान करोगे तो मरणों परांत दुख से भी एक शड़ में मुठी मिलेगी इसलिए वो लाल रंग म कि द्यान कर रहे हैं किस रंग में ध्यान कर रहे हैं जबी संक्त आवेदे पत्मावती लाल वस्त्रधारन की हो लाल मानक का मुकुट पेनी हो लाल क्यों लाल लाल मानक की छोटी-छोटी गुंजुर लगी हुई पायल पहनी हो लाल लाल दिखती हो ऐसे उसका ध्यान करोगे तो भयंकर से भयंकर आपति और संकट से भी आप मुक्त हो जाओ यह स्तुति यह समझाता है यह रंगों की महिमा को समझाने के लिए आपको बता रहा हूँ आस तक अपने देखा होगा जब तक जीवीत होता एक वकती अंतिन सांस के लिए लड़ रहा होता जिस आंबुलंस में जाता वो सपेद रंग का होता है किस रंका होता है सपेद रंके अंबुलेंस में कौन जाते हैं मरच जो प्राण के लिए लड़ रहे होते हैं जिन में प्राण होता है और मर जाता है तो काला मार्चुवरी वेन में जाता है वो जो मुर्दों का वेन वो काला रंका काला पैंते हो तो समझना मुर्दे बनने की तयारी में हो, सपेद पेंड रहे हो तो समझना कि आनंद लेने की तयारी में हो, ऐसे ही जैन सादू सपेद नहीं पेंटा, उसको मालूम है कि दुनिया की ताकती सपेद में है न दुनिया की तामस्ता काले में है, और आजकल काला पेंडना बहुत चलन में आ गया है, काला पे लिए पाविश्व में एक तीर है जहां काले कपड़े काली चीज़ लेके मंदिर में नहीं छोड़ते हैं इतना सक्त हमने नीयम का पालन रखाया कोई भी काला पेने सभी वाचमें स्टिकते जाके तो देखो अंदर कोई छोड़ता है क्या देखो जाके तो हमारे जीवन में दुख बहुत किसको सुनाओ, क्यूं सुनावे, जितना सुनाता है, जितना परपंच करता है, जितना मनोरंजन करता है, जितना विकार में समय बिगारता है, उन्नती के रस्ते पाने के इतना ही अभ्यास करतू उन्नती पालेगा, तेरे पास वोक का टाइ क्लियुम का है अरो अरागमी तीन tuta रोज वोटीटी में मुवी देख रहा है सीरियल देख रहा है फिच्चय balance देख रहा है गरों में चल रहे हैं माता जी आके मेरे को बोले कि घर में बहुत परिशानी एपती से नहीं बनती है बच्चे बहुत परेशान है घर में कुछ काम नहीं होता असांती बहुत है अरे टू टीवी देखो हमारे घरों में आजकल एक मिशिन आता है वो मिशिन लगा लेते हैं जिसमें 24 गंटा राम राम बोलता रहता है वो मिशिन आपने देखा न ऐसा कोई मंत्र कायतरी म मंत्र बोलता है नमस्षिवाई बोलता है ऐसा मिशिन आया है आया क्या मरें किसके घर में है इसा मिशिन क्यूं लगाया अरे मिशिन मेरे भाई बता क्यूं लगाया सुनने से क्या होगा अरे क्या होगा सुनने से अच्छे इन मंत्रों को सुनने से घर में सांती होगी कृपा होगी इसलिए तो डाला अरे इतने हुश्यार लोगों अगर नमस्षिबाई डालने से घर में सुकसांती आती है तो टीवी डाल के 24 गंटा बलाद कार, एक्सिडेंट, किटने, गूस, परिसानी, नेता पकड़ा गया, वो केद हो गया, ये मर गया, वो गुड़ गये, ये बस इदर गायल होने से चुमाली स्लोग मर गये, इस इडियेट बॉक्स को जिस दिन गर में बंद कर दोगे, आपका इडियेट पना खतम हो जाएगा उसी दिन से, फिर आपको सुक सांती है, जब आप नमशिवाय बोलने से सुक मानते हो, मैसूस करते हो, तो टीवी खोल के देखो, हाँ, क्या आता है, मंत्री जी गूस लेते समय पकड़े गये, और उनको साड़े तीन वर्ष की कैद का सजा सुनाया गया, बारह साल की लड़की के साथ, नावाली के साथ, सामुहिक बलात का, बस गिरने से तेरा लोग मरे, अब ये मरेन, पकडेन, कूटेन, मारेन, इसी को घर में डालके 24 गंटा सुनोगे, इन शब्दों से घर में क्या तरंग आता होगा, ये कभी सोचा है, अगर देख नहीं है, नहीं मरा देखे बगर नहीं रह सकते, तो ब्लूटूथ से यूट्यूब कनेक्शन कर लो, तौट योगा चेनल देखते रहो, कहने का मतलब ये नहीं के तौट योगा देखो, मैं कोई प्रोमोशन नहीं कर रहा हूँ, संतों की बानी सुनते रहो, संतों की अब कर वादी में उनकी शंत्पने की शक्ति से सदाचार की सक्थ्य भी साथ जुरेगी तो आशान्ती वाला घर भी शान्ती वाला बन जाएगा जिस दिन आप में चैन होना चाहिए कैं मुझे क्या चाहिए चोवीज गंटा टीवी में क्या आता ब्रेकिंग न्यूस आता है क्योंकि उसको टी यार पी बढ़ाना क्या आता है औरत बैठके रोएं किसी घर में बोजन लेने गया था सादू हैं हम लोग बिक्षा लेते हैं बोजन लेने गया तो एक औरत तो अंदर प्रोसरी दूसरी और अस हाल में बैठके मैं कि क्या हुआ भाई इसका क्या हुआ मैं आच्छे अच्छों को भी ऐसे रोते नहीं देखा तो थोड़ी इसकी बंद हुई फिर मैं पुचा क्या हुआ बेन नाई माराज बहुत दुकी हुई वो सीरियल देखी नहीं उसमें जो हीरोईन आती है उसका पती उसको बहुत मारता है और है वह रोती है उसको देखके मेरे को बहुत तकलिफ हो गया हुã उसका रोमा देखके मेरे को रोमाग्राज रो mmm ए किसको देखके कौν रोहएं रोने के लिए भी कोई मजबूत कारण होना चाहिए अगर इस जनम में रोऊंगा या रोऊंगी तो परमात्मा नहीं मिले इसलिए रोऊंगा और किसी काम से रोऊंगा मुझे परमातमा क्यों नहीं मिले मुझे मिलना मेरे परमातमा रोने के भी लायक की कोई कारण होनी चाहिए आप बोलो कोई होटल गए हो आप और पराटा आडर दिया और आप से परोटा आडर दियने के बाद वो लाके रखे दो करोड मांगे तो दोगे क्या बोलोगे इसका इतना कीमत नहीं है आपको मालूम है कि परूटए का कितना कीमत है तो आसु का भी कितना कीमत है ये समझ लो दुखी हो तो भी ऐसे कारण के लिए हो कि दुख को भी मजा आवे के कीमत दे रहा है मुझे चबनी की चीजों के लिए रोने मत लगो और चबनी की चीजों के लिए क्रिश्ने के लिए आके गीत मत गाओ इधर मेरे पास रोना है तो रोओ के गुर्देव माता पत्मावती का दर्शन कैसे हो सकता है बता दो नहीं तो मैं रह नहीं सकता मेरे से नहीं होगा रेना पैसे क के लिए आके या रोते हो रांड गागरा उंगाड के कमा लेती है एक दिन का करोड रुपया उसके लिए तेरे को बहुत चिंता आता है वो चबनी की चीज है अगर पानाई है तो यश्वर को पाने के लिए रोह और काई बात के रोते हो जिस चीज में वैश्याएं कमाती है, जिस चीज में स्मगलर कमाता है, वो कोई पैसा है, वो कोई बात है, उसको इज़त मत दो, इज़त देना तो जिसको इज़त देना उसको इज़त दो, फिर इज़त भी आपको इज़त देने लगेगा, दर काई काई इज़त आएगा, द एक दम पीला पेनों पीला पीला पेनों के तो देखो के मज़ा बहुत आ रहा है रंगों में बहुत महिमा है आप बोलो के रंगों में क्या पड़ा है आज भी ये कमर दर्द आने वालों को रीड की हड़ी में प्राबलम होने वालों को इंफ्रारेड रेस के लाइट से ही ठी करता है दोई रंग है मेडिकल में अल्ट्रा वाइलट और इंफ्रा रेड और इंफ्रा रेड लोगों को ठीक करता है क्यों पीले से क्यों दोले से क्यों नहीं करें यह हड़ी के पास वही रंग जाके काम करता है तो रंगों की इतनी महिमा है उस रंग का प्रकास सरीर के वें लोग जानते हैं काली होती थी ए चे आजकल तो दोली म्लेटिकलर तरसे के लेकिन अकरत शेंब भी लोग उस ओरर्जा की गरमी की तरइगों को अगर वो रंग निचे डालता है, तो गर्मी लगेगी ही, आप वो धूप से बच सकते, वो गर्मी से नहीं बच सकते, काला रंगी ऐसा है, जो भी तरंग आए उसको अपने में खीच के रख लेता है, बाहर नहीं छोड़ता है, सपेद पेन के देखो, रिफलेक्शन होता है, सपेद पेनों बार फैंकती है, सभी तरंग हो का हूँ, और काला अपने में खीचता है, इसलिए तांतरिक काला पेनता है, तांतरिक लोगों का काम है, आप देखेंगे, टीवी सीरियल में आपने ज्यादा कोई तांतरिक देखा है, के नहीं मुझे पता नहीं, लेकिन टीवी में तो कर डोड़ कर डोट कुछ करता रहे गा काला क्यों पैंड रहा है आप अगर काला पहेंड रहे हो तो सत्ट्री काव काम कर रहा है जैसे छत्री रंगत रंगों को अपने में खीच के आपको गर्मी से बचाता है आज दैस्ट। में इर्शिया करने बाले जलन करने बाले नफरत करने बाले ज्यादा हो गए और अगर आप काला पहन के बैटे हो तो वो सभी तरंगें आपको खींच के वो काला रंग आपको देगा क्योंकि उसको बाहर डालना नहीं आता खींच नहीं आता है इसलिए काला पहनने वाले सब से ज़्यादा परेशान जल्दी होते हैं और लाइट कलर पैनने वाले सबसे सदा उत्साहित और आनंद में रहते हैं रंगों का महत्व समझोगे तो जीवन में वो भी आपका अच्छे से सयोग कर सकता है के वैं मैं कुछ रंगों का महत्व समझों कि क्या रंग क्या उचिए काम कर सकता है सफेद पेणना का कोशिश करो नाइ तो पी ला नाइ तो ऑर्रेंज नाइ तो लाइट ब्लू आइट ग्रीम डू काई भू सब कलर में लाइट औरंज मैकसिमम लाइट कलर पेनो एकदम डार कलर पेनना ही नहीं माताओं को मैं लाल इसलिए पेनाना चाहता हूँ कभी भी बोलता हूँ के लाल पेनो हमारे अभिरामी स्वामी जी ने अभिरामी अंतादी में पहले स्लोत्र में कह दिया मा तू लाल रंग वाली है तो हम भी लाल पेनेंगे तो मा के कृपा के पातर हो जाएंगे क्योंके मा लाल पहनती है इसलिए बेनों को लाल पहनना चाहिए पुर्षों को लाइट कलर पहनना चाहिए एकदम लाइट कलर पहनना कपड़े तो बहुत अच्छे शोबित कपड़े पहनने चाहिए आजकल घर में सोते हैं तो बर्मुडा पेन के सो लिए, चड़ी पेन के सो लिए, आप कहीं भी रहो, एक संसकार में रहो, एक व्यवस्ता में रहो, अगर वो संसकार आपके साथ है, आप कहीं बार मुझे बोलते हो, मैं जाब भी करता हूँ, मैं फूजा भी करता हूँ, मैं कखाये जाप तप फूजा व्रत फलित क्यों नहीं हो रहे माराज आपको मैं बोलू कि कोई अच्छी नाचने वाली को सिर्फ नाचने आना काफी है कि वो जिदर नाचेगी वो मंच मजबूत होना भी काफी है आप मुझे बताइए कि मंच एक्दम डीला है कोई भी खड़ें खाली खडने मातले से टूटने जैसा है भाह उदर खड़ी वो के थाम हवाम त्ताइं क्या होगी यह कि दो मिंट में क्या होगी उंदर कुछ जाएगी कि नहीं तो इस संसार के जितने मंत्र पूजा वरत है सभी बर्दनाटियम की तरह हैं क्या है लेकिन मंच बगर बर्दनाटियम जैसे नहीं होता है भाईरो सहस्र नाम पड़ोगे तो उसमें लिखा है मात्रु पित्रु प्रियंकरह अदुष्टाय साधवे याने जो इस जाप पूज करने वाला खुश करने वाला जूट नहीं बोलने वाला साधू जैसे सद गुणी उत्तम आत्मा होनी चाहिए अगर ये मंच मजबूत नहीं है तो बर्दनाटियम तिकने वाला नहीं है आप खाली ब्रत पूजाई कर रहे हो खाली जाप तप दिया दूपी कर रहे हो कि सपरति को काम नहीं आता आज ही मैं बता दूगा हो बार जूट वोलते हो एक दिने सो बार गुश्चा करते हो एक दिन तो रूसरों की निंदा करते हो है के नहीं बोलो कैसे वृत गासी सबूजा कैसी तप कैसा दिया कैसे समभर आपको काम करेगा बताओ मंच्च सही होना क नहीं बरनाटियम करने केलिए आपका मंच मजबूत है क्या आप बताओ हां आमारा मंच मजबूत है हम बिना काम घुसा नहीं करते किसी। वो आदमी उदर भी LI carp भी नहीं गया होगा इदर जैराम जी साप कहां बहुत दिन से दिकें नहीं नहीं है के नहीं मंच मजबूत करिए बरतनाटियम बले कम ज़्यादा आये तो भी चले लेकिन मंच सही नहीं होगा तो पैर तूटेंगे ध्यान रखो आप में जो जो अउगुन है मैं तो वो सादू हूँ पूजा करने नहीं बोलता वरत करने नहीं बोलता दिया दूट करने नहीं बोलता मंच को मजबूत करने की प्रेड़ना जिन्दकी बर देते आया हो किस चीज को मंच मजबूत नहीं है आपके अंदर में विकार बरा हुआ कितने अच्चे से यहां आके बेटे हो इतना अच्चा आप में सच्ची में स्वबाव है क्या आप देखो मुझे गलत मत बोलना मैं तो दुनिया के स्वबाव बता रहा हूं हाँ आप मुझ पर नार करते हो के नहीं इतना ही बोलो मुझे अपनी चीज पाने के लिए फरेब करते हो के नहीं बताओ अब बोलो मैं नहीं बोलूगा आपको बोलना इस हिसाब से इस स्टेंडर में देवी राची होगी क्या यही सवाल है पिर आप कैसे बोलते हो के दिया काम नहीं कर रहा कि मैंने जो चीज धर्ती में बेजी वो गड़बड़ा गई है वो चीज सुदर जाएं तो मेरी भी आत्मा खुश हो जाएं मा का तरस तो यह क्या तरस है हाँ आज हाथ जोड़ के मैं आपको प्रार्तना करता हूँ कि इदर आके आप पूजा बक्ती व्रत आरादना साधना इन चीजों पर खोपड़ी मत लगाओ आपके अंदर रही वी गंदगी को बाहर निकाल दो फिर जाओगे तो जहां जाओगे बीना पूजा ब करत के भी भक्त कहलाओगे उसके लिए पूजा बक्ति की जरूत नहीं है क्या पूजा करोगे क्या भक्ति करोगे क्या हरिस्चंद्र से ज्यादा सत्य बोलोगे हां मारकंडे से ज्यादा शिव बक्ति कर लोगे तो हम कोई ओकात के नहीं है मापुरुष बहुत हो चुके है हम तो इतना कर सकते हैं कि हमारे अंदर आये हुबे विकारों को समाथ करके सरवोतम बन सकते हैं अगर आप ये बनने की कोशिश भी कर लिए कि वहाई ये करना है मुझे पिर तो आपका क्रिश्ण के लिए आना सार्तक हो जाएगा इतना ही कर लो तो बस आप कोशिशी कर लो तो बस, मेरी कता सार्तक, आपका जीवन सार्तक, आपका आना सार्तक, ये जीवन में आपने दो शब्द सुनें, वो भी सार्ता, है कर नहीं आप भी बताओ, सची बात है, तो आज से ही सोचो, कि बिना काम जूट नहीं बोले, बहुत अपती आ गई, आना, हाटी की, ब्रामिनी थी, भूकी थी, उसको मालूम है कि पती उशस्ती रिशी, बहुत बड़े उशस्ती हुए, वो भी भूके, अकाल पड़ गया, बहुत बड़ा, सब देश छोड़के भाग गये, कोई नहीं, और इन्होंने सोचा, मैं भी मर जाओंगा, पतनी ले खाके, अब अंतिम ज्वास जैसे लग रहा है, क्योंकि नाडी थंड पड़ गई, नब्स धीमे हो गए, शरीर में से खून बैना बंद हो गए, अभी 48 दिन कौन जिंदा रहे हैं, वो ऐसे दिले पड़ गए, पतनी पास में बैठके रो रहे हैं, वो धीरे से सरक के जा रह खारा, क्या खारा है, हां शिकारी है वो अपने हीसाब से खाता है जो खाना, तो इन्होंने हाथ लंबा किया, मुझे थोड़ा दे दे, प्रान निकलता दीक रहा है, को मिन दोड़ा मुझे दे, शिकारी भूला यह जूटा है माराच, ए जूटाуемे ठालिका है, और मेरे पा नहीं है तो क्या हिसी में से थोड़ा देदें तो चक देखो कैसे ब्रह्मन है यह जूटा सत्तु लेने आ गया तो भी अभिकान ना बोले इतना दे दिया यूनों ने थोड़ा सत्तु अपने लिए दोखवा रख लिया पत्नी को दोखवा दिया वो भी 18 दिन से भूकी दोनों थोड़ा थोड़ा खायन थोड़ा पसु के लिए थोड़ा पक्षी के लिए चार पांती करके रख दिया भास में अब जिकारी ने बोला सत्तु खाया तो गला अटकेगा मारा थोड़ा पानी भी पीलो लो तो बोले नहीं बाई तेरे हाथ में ये की लोटा तेरा जू लेवाम माराज अभी जूटा सत्तू खाया तब बहुत मज़ा आया जूटा पानी नहीं पीवागे ओ बोले पहले जो मैं सत्तू लिया ना जब मेरा प्रान निकल रहा था अब उसलिए वह आपती का धर्म था के प्रान बचाने के लिए कुछ भी करूं अब मैंने दो कवा ख आत परंजा तरह सब्वाइं नुप्र eoo जोट बोलने सबस्क्राइब प्रुछ कि एक अपना जाए अब किसिकायान की पंप्रान छाएगा तो पुन्य में नहीं माना जाएगा तो जूट कब बोलें यह विवेक रखे आपती में शुम के लिए बोलें कोई बना नहीं है लेकिन बिना कामी कोई पूछें के भुजन कर लिया हमने नहीं किया डेखो आप से कहीं बार यह बात होता है छोटी बात इतनी सी चिंगारी जंगल को जला के राक कर सकती है, चिंगारी में छोटी बड़ी नहीं होती नहीं, जूट में छोटा बड़ा नहीं होता है, जूट जूट होता है, अगनी में कोई कह सकते हैं कि छोटा नहीं बड़ा, तो कोई पूचे तो नहीं खाया, बोलने में क्या जा आपको अच्छी बातों का चीटन सिको सीको ऐसी चीज जिस से संब्रग्धी धन सूखक रिष्टे खुद ढूंड कि आपके पास आया को तरसना नमपयोगां अब यार्दा तरस्ते हो ऊंण मिलान वो नहीं मिलान ये नहीं मिलान तरसने वाले को कुछ नहीं मिलता तरसे तो कुछ नहीं मिले तरसना छोड़ना पड़ेगा मस्ती में आना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा क्योंकि आउचियतन मन का जो विवस्ता वो ऐसा है वो आपको बोलूं तो समझ पड़ेगा के नहीं फिर भी इन बच्चों में कहीं लोगों ने ताईटानिक पिच्चर देखी होगी, कोई होगे जो इसमें ताईटानिक पिच्चर देखा, कौन देखा? अच्चे से हाथ उँचा करो कोई ताईटानिक में आपको मेले के जाने वाला नही हूँ, तो डूब गया है जा जा देखा न भई उसमें आप देख सकते हो यह जो बरफिले चटान समुत्र में रहते हैं यह समुत्र में बहुत बड़े होते हैं खाली उसका जो उपर का नोक बार दिखता है और जब स्नो पड़ता है तो वो भी नहीं दिखता है ताइटानिक में पादेश देता क्या करता है और आपने देखा होगा इस जहाज में निच्छे स्टीमिंग होता है क्या होता है अगनी जला के पानी गरम करते है स्टीम करते हैं हजारों लोग रहते हैं इतनी बड़े जाज को धखेलने के लिए कम से कम 600 लोग 300 लोग इस तरफ और 300 लोग इस तरफ रेके जैसे नाव खेते हैं हम लोग अंदर से वो पूर्जे गुमाते अब यह अंदर जो पूरी तरह पैक्ड अंडर ग्राउंड में रहते हैं इनको बार क्या है क्या नहीं कुछ पता है क्या है नहीं है तो फिर यह गाड़ी कैसे चलती है उपपर से कैप्टन ओर देता है लेफ्ट राइट 90 डिग्री 20 डिग्री 15 डिग्री 15 डिग्री वो बोले तो निच्चे से वो 15 डिग्री गुमाते है लेफ्ट बोले तो लेफ्ट में गुमाते है राइट बोले तो राइट में सामने एक मात्रा आदेश को लेके वो चलते हैं उनको कुछ नहीं दिख़ा है यह सबसे बढ़िया उदारन आउचे तनमन के लिए आपका आउचे तनमन अंडर ग्राउंड में पुर्जा गुमाने वाले वो कर्मचारी हैं जो कैप्टन के आडर पर अपने आप चलते हैं क्योंके वो कुछ नहीं देख पाते हैं आपका आउचे तनमन बोलता है कि आभी मेरे में कोई खोटा उर्जा गुस गया अब मेरे को जटके लगते हैं वो लगते हैं तो तुरंद उस तरफ गाड़ी को गुमान हैं आपने यह आडर दिया तो तुरंद को सोचे मालिक को दुख का मज़ा बहुत आ रहा है इसको दुख की तरफ ले जाओ क्योंके आउचे तनमन को बाहर क्या है बिल्कुल नहीं दिखता आपने जो आडर दिया या जो सोचा जिस प्रकार चिंतन किया उस और आपके अाडर दो उसको कुछ पता नहीं के गलतो और साई के बारे में मालिकने आडर दे दिया उस तरफ ले जा ना गाड़ी को मैं बहुत दुखी हों परेशान हों रोगी हों पीडा हों तो मालिक ने आडर दे दिया रोग, पीडा, दुख, तो गाड़ी किस तरफ मोड़ती है अउचेतन मन, आपने देखा होगा टाइटानिक में, के वो अंदर वालों को बार क्या है, समुद्र है, के पानी है, के नदी है, के पाड़, कोई लेना देना ने, उपर से वायरलस में एक message आता है, इस तरफ मोड़ा, वो उचेतन मन, भी आप दुख, बोलो, तो दुख की तरफ मोड़ता है, मन को इतनी सारी शक्ती दे के भगवान ने मनुष्य बना के धरती में बेजाया, इतनी सारी शकती आप सोचोगे, के धन, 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 करते जाओ, बले आपा यहाड़ी को मउड़ेगा आप गाड़ि उस तरफ चला होगे बाद में के जहां धन है अगर आप यह चाते हो तो मैं रोगी हो मुझे परिशान है मैं कंमर मॉर्डुकत है सब मत बोलो आप यह आप प्रत यह आप परनत यह जाज उस तरफ मुड़ने जो मांग रहे हो उस तरफ वो मुड़े सरीर आप क्या मांग रहे हो देखो कोई एक जन खड़े हो के बोले के मैं सुबे से साम तक दन मांगता हूं आरोग्य मांगता हूं संबव है ये कभी ने मांग साहता है सब ओई बोलेगा बहुत तकलीफ है बहुत परेशानी है संकट है डुख है परेशानी है इन शब्दों के सिभाई अच्छे शब्द आपकी जिंदगी में नहीं यही शब्द है मैरा ये है, मेरा वो है वो अंदर बाला देखता है जो उपर से केप्टन का आदेश आ गया क्या देशा आया बाई दूसरा फूसता है 600 लोग अंदर काम कर रहे हैं दुख दुख उपर से आडर आया है दुख संकट दरिद्रता परिशानी शत्रू बीमारी ब्यादी आच्छा गाड़ी को उस तरफ ले जाओ चलो गाड़ी बहां जाएं जहां दुख की दुख मिलें और संकट बड़े और पीडा बड़े आपको क्या चाहिए माराद बोली है हां तो आप गाड़ी को सुक जाएं उसी तरफ आडर देखके चलाइए आपके मुझ से सुक चाहिए तो सुक की तरफ से ही आडर होना चाहिए आप कैप्टन हो उस गाड़ी के लेकिन चलाते कोई क्या हो और चलाते आप कैप्टन को आडर देने का ही अगर है चलाने का अधिकार नहीं है चलाते कोई कर्मचारी हैं का आउचे तनमन उसको पकड़ के लाता है लेकिन आप तो बहुक हो उसको पकड़ के ले आता हुशत के लिए जिद्दे हीTA बोलो दुक लाएगा पीडा बोलो पीडा लाएगा इसलिए शिव के बजन पार्षनात के बजन पत्मावती के बजन ब्रत पूजा तप दीपक धूप से फेले स्वयम के शब्दों के चयन को मजबूत करो फिर ब्रत फलित होंगे आपके शब्दों के चयन कैसे हैं जिन्दगी में सोच कैसा है आपका विचार कैसा है आप स्वयम को इतना मजबूत करो कृष्णगिरी में आये हुए ये व्यक्ति के मन में दुख रोग पीडा दरिद्रता आदी शब्दों का स्मरण तक नहीं होना चाहिए वो बले ही जिन्दगी में हो आप भूल जाओ उसको जब आप भूल जाओगे तो भूला हुआ मेमान गर में बहुत दिन नहीं टिकता वो अपने आपी निकल जाता जिसकी खातिरदारी जादा करोगे वो जादा दिन रहेगा जितनी खातिरदारी बड़ेगी दुख की खातिरदारी रोग की खातिरदारी बहुत करोगे फिर जाएगा ही नहीं आँ बहुत मज़ा मिलता है यह तो बहुत आनंद आता है यहीं बेटो यह तो हमारा ही याद करता अच्छी चीजों का तो यादी नहीं करता आप बोलो किसी मरे हुऊं की कि किसी अमर हुऊं की कि कोई बड़े हुऊं की कि उदारन पुरुषों की हम बैट करके बातें सुनें इसलिए नहीं है हम उदारन पुरुष बने इसलिए ये कताएं है किसी गए बीते हुऊं की कानी नहीं है ये हम बैसे बन जाएं उसलिए ये कानी है करने सीखते हैं राम को भी राम से फुन्य कमाने सीखने के लिए हम राम की कता सुनते हैं राम के लिए राम की कानी नहीं है राम बनने के लिए राम की कानी हां थाइया था कि समझ रहे है कर अकर तो आपको मैं घड़ि ती कैना चाहता हूं माराइच चाहिए विचार बदली यह क्यों कि अंडर गरहूड प्राइन कर mé mortar काम कर रहे हैं वह यह आपकी गाड़ी को मोड़ते हैं वो न देख पाते हैं न समझ पाते हैं लेकिन मालिक जहां बोला वहां गाड़ी को ले जाते हैं बहुत सरल उदारन है यह टाइटानिक फिर घटना एक्तम अलग काईटी होती है हमारी सोच सही नहीं है बड़े बटके हुए आत्मा